अस्सलाम वालेकुम, welcome back to our YouTube channel. Friends, मैं हूं हिना और आप देख रहे हैं HKI kitchen recipe with vlog. तो आज फिर से हाजिर हूँ एक नई muharram special sharbat की रेसिपी लेकर, जो कि बहुत ही इजी तरीके से हमने बनाया है और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं बहुत ही क्रीमी है। विदाउट कस्टर्ड पाउडर के हमने butterscotchsharbat बनाया है और ये बहुत ही टेस्टी बनता है, यकीन मानिए सबको यकीनन बहुत पसंद आएगा, इसे ज़रूर ट्राई करना। और ऑलरेडी मैंने दो रेसिपी अपलोड कर चुकी हूँ अपने चैनल पर custured sharbat की, तो लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया है वन टेबल स्पून के करीब सब्ज़ा सीड्स। ये तो आप लोगों को कोई भी किराना शॉप पे आसानी से मिल जाता है। इसको हमें सोक करना है तो एक गिलास भर के पानी इसमें ऐड कर देंगे और इसे सोक होने के लिए रख देंगे। तो, तो जितना हमने सब्ज़ा सीड्स लिया है ना, ये सोक होने के बाद ना इसकी क्वांटिटी डबल हो जाती है, तो वन टेबल स्पून काफ़ी है। एक लीटर दूध का शरबत आज मैं बना रही हूँ, वो हिसाब से आप एडजस्ट कर लीजिएगा जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमारा है मैंगो। तो, तो ये मैंगो ना टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। वैसे ये फ्लेवर के लिए मैंने लिया है, तो एक मैंगो मैंने लिया है, एक लीटर दूध का बना रही हूँ तो एक मैंगो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। और देखिए इसका पल्प मैंने निकाल लिया है मैंगो का और इसे ना हमें ग्राइंड करना है। तो देखिए मैंने इसे पीस लिया है, फ़ाइन पेस्ट इसकी बनानी है, जैसे कि आप देख रहे हो। आप चाहे तो मैंगो में ही शुगर डालकर ग्राइंड कर सकते हैं। वैसे मैंने ना दूध में शुगर को मेल्ट किया है। दूध मैंने एक लीटर लिया था, बॉईल होने के लिए रख दिया था। ये बॉईल करके ठंडा किया हुआ दूध है और एक कप मैंने चीनी इसमें ऐड कर दिया है। चीनी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी मेल्ट हो चुकी है तो सब्ज़ा सीड्स मैंने ऐड कर दिया है और ये जो मैंगो की प्यूरी हमने बनाई है तो वो इसमें हम ऐड कर देंगे और अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। देखिए मैंगो मैंने जैसे कि बताया ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। वैसे भी बहुत ही रिच रेसिपी बनके रेडी हो जाती है। और अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। देखिए और फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर रोज़ इसेंस लिया है, आप चाहे तो केवड़ा वाटर भी यूज़ कर सकते हैं या इलायची पाउडर भी। तो दो से तीन ड्रॉप मैंने ऐड कर दिए हैं। अगर आप रोज़ वाटर यूज़ कर रहे हैं, इसेंस नहीं यूज़ कर रहे हैं, तो दो टेबल स्पून भर के डालना है, क्योंकि इसेंस का जो फ्लेवर होता है स्ट्रॉन्ग होता है, इसके लिए दो से तीन ड्रॉप काफ़ी है। सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे स्पून से चलाते हुए। अब, अब यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट हमारा है आइसक्रीम, जो कि बटर स्कॉच है। आप चाहे तो अगर मैंगो फ्लेवर का बना रहे हो ना शरबत, आपको मैंगो वाला बनाना है तो मैंगो फ्लेवर की भी आइसक्रीम इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बटर स्कॉच लिया है, वो इसमें ऐड कर देंगे। तो ये जो फाइव फाइव रुपीज़ के जो आते हैं ना कप, वही मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। तो बहुत ही कम बजट में यहाँ पे हमारा शरबत बन के रेडी हो जाएगा। चार मैंने ये कप लिया है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो, एक लीटर दूध के लिए चार कप लिए हैं। और ये बहुत ज़्यादा शरबत क्वांटिटी में बनके रेडी हो जाता है, क्योंकि इसमें हम आइस क्यूब्स भी डालने वाले हैं, तो क्वांटिटी डबल हो जाएगी। और आ, मतलब आराम से बारह से पंद्रह ग्लास यहाँ पे बन जाएंगे शरबत के, रेडी हो जाएंगे। तो अच्छे से सब चीज़ों को हमें मिक्स करना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा थिक हो जाएगा, जैसे आइसक्रीम इसमें मेल्ट हो जाएगी तो ये थिक हो जाएगा।
और आपकी मर्ज़ी है, यहाँ पे आप कोई भी फ्लेवर की आइसक्रीम ले सकते हैं। एंड में हम ऐड कर देंगे आइस क्यूब्स। तो आइस क्यूब्स मैंने यहाँ पे बहुत सारा डाला है, देखिए एक कप भर के डाला है पूरा, और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए बनके रेडी हो गया हमारा Muharram ka sharbat, जो कि बहुत ही क्रीमी बनता है। ज़रूर ट्राई करना। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।